गाइस इस मार्केट से गुजर के जा रही हूँ और कुछ ले नहीं रही हूँ मैं। लीजिए कितना बड़ा है
पुराना दरवाजा पहले का ये सात सौ साल पुराना है।
ये, सात सौ साल पुराना दरवाज़ा है और इसकी जो टोटल हाइट है इस दरवाजे की। Hey guys, welcome back to my channel. और आज हम लोग आए हैं गुजरात के लार्जेस्ट सिटी ahmedabad में, और ahmedabad को heritage सिटी भी बोला जाता है। तो, तो इस heritage सिटी में आज हम लोग heritage साइट्स देखने वाले हैं, जिनमें से एक साइट ये है जो मेरे पीछे है। इसे Sidi Saiyed Mosque भी बोला जाता है और ये मस्जिद फिफ्टीन सेवेंटी थ्री में बनाई गई थी। और ये जो मस्जिद देख रहे हैं आप पीछे, ये जो जालियां देख रहे हैं, इन जालियों के लिए फेमस है ये मस्जिद। तो ahmedabad का ये जो मस्जिद है, ये ahmedabad की जितनी भी मस्जिद है उनमें से सबसे फेमस मस्जिद है ये, और इसे हब्सी रईस सिद्दी सैयद ने बनवाया था। ये सुन्नी इस्लामिक मस्जिद है। और यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे अभी world heritage वीक चल रहा है। ये जो वीक है वो नाइनटीन्थ नवंबर से लेके ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर तक रहता है। यहाँ पे आप देख रहे हो इसी पानी से ये लोग वज़ू बनाते हैं और वहाँ अंदर नमाज़ पढ़ते हैं। तो यहाँ पे इस स्टेप से आगे औरतों को जाना मना है क्योंकि यहाँ पे नमाज़ें पढ़ी जाती है, इसलिए। यहाँ देखिए ये जालियों पे कितना सुंदर इसको जाली को बनाया गया है और ये इन्हीं जालियों की वजह से ये मस्जिद फेमस है। ये जो जाली देख रहे हैं आप, इस पे जो इमेज बनी हुई है, आई I am का जो लोगो है वो इसी इमेज से इंस्पायर्ड है। इस मस्जिद से पहले यहाँ पे ईंटों की मस्जिद थी, उसे रिनोवेट करवाया सिद्दी सैयद ने, और सिद्दी सैयद की मृत्यु होने के बाद उनको इसी मस्जिद के पास दफना दिया गया था। तो अभी हम लोग आ गए हैं बैक साइड ऑफ this मस्जिद। इसे सीदी सैयदनी जाली भी बोलते हैं। ये जाली की वजह से इसे सैयदनी जाली बोलते हैं। ये जो आप चार जाली देख रहे हैं ना, ये जो मिडिल की जो जाली है वो रह गई थी क्योंकि मुग़लों ने जब अटैक किया था तो वो एक जाली बनानी रह गई थी। और जो आप सेकंड वाला देख रहे हैं, ये ट्री ऑफ लाइफ बोलते हैं इसको।
और इसका जो रेप्लिका है, वुडन रेप्लिका, इसका यू एस ए एंड इंग्लैंड में इसका वुडन रेप्लिका रखा गया है पूरा। ये जो आप देख रहे हैं ये गुजरात सल्तनत का लास्ट पीस ऑफ वर्क था। इसके बाद मुगल आ गए थे, यानी कि अकबर लोग आ गए थे, तो उन लोगों ने यहाँ पे कब्जा किया था और उसके बाद ब्रिटिश का कब्जा हो गया था यहाँ पे। और जब ब्रिटिश सरकार थी तो ये जो मॉस्क देख रहे हैं ये कचहरी में कन्वर्ट हो गई थी, एक ऑफिस वर्क जैसे इसे यूज़ किया जाता था। आफ्टर इंडिपेंडेंस यहाँ पे फिर से ये मॉस्क में तब्दील हुई और यहाँ पे आज गुजरात के ahmedabad की सबसे फेमस मॉस्क में से एक मॉस्क है। तो अभी हम लोग आए हैं Bhadra Fort में। इसको world city area of Ahmedabad भी बोलते हैं और इसे अहमद शाह ने बनाया था फोर्टीन इलेवन में। यहाँ पे ये पूरा मार्केट देख रहे हैं आप, यहाँ पे पूरा फुल ऑन शॉपिंग चालू है सबकी। ये Bhadra Fort world city area of Ahmedabad में सिचुएटेड है। गाइस, इस मार्केट से गुजर के जा रही हूँ और कुछ ले नहीं रही हूँ मैं। रिटर्न में आते वक्त तो बिल्कुल लेना ही है, क्योंकि ये लेडीज मतलब पूरा मार्केट देख के मुझे ऐसा अजीब अजीब सा हो रहा है ना कि मैं कुछ ले नहीं रही हूँ, बट डेफिनेटली मैं इसके बाद लेने वाली हूँ यहाँ से बहुत कुछ। तो यहाँ पे तो हम आए हैं बट ये वन बंद है अभी, और यहाँ पे हर जगह में world heritage वीक का ये पोस्टर लगा रखा है, तो अभी अंदर तो नहीं जा पाएंगे, यहीं से आप देख लीजिए। अभी यहाँ पे शायद कंस्ट्रक्शन चालू है इसीलिए ये पूरा भी बंद करके रखा है। क्या पाँच बजे बंद हो जाता है, इसलिए अभी अंदर जाने भी नहीं दे रहे।
ऊपर जाना नहीं देते, नीचे जाना देते।
अच्छा, ऊपर नहीं जाने दे रहे हो। ओके, तो यहाँ पे ये पूरा भद्र दरवाज़ा है, देख लीजिए कितना बड़ा है।
ये पूरा पुराना दरवाजा पहले का, ये सात सौ साल पुराना है।
ये सात सौ साल पुराना दरवाज़ा है। तो अभी हम लोग आए हैं Teen Darwaza के पास में। ये one of the oldest and longest historical gateway है जो कि अहमद शाह ने बनाई थी फोर्टीन फिफ्टीन में। ये जो बीच में आप ये जो आप एंट्रेंस देख रहे हैं ये Bhadra Fort का एंट्रेंस है, यहीं से Bhadra Fort का एंट्री होता है। और ये जो तीन दरवाजे देख रहे हैं आप, इसमें जो बीच वाला दरवाज़ा है ये सेवनटीन फीट विड्थ है इसका, और बाकी जो दो साइड में दरवाजे दिख रहे हैं उसका थर्टीन फीट विड्थ है। और इसकी जो टोटल हाइट है इस दरवाजे की वो ट्वेंटी फाइव फीट का दरवाज़ा है ये।
कहा जाता है कि यहाँ पे गॉडेस लक्ष्मी जो थी, गॉडेस लक्ष्मी यहाँ से इस सिटी को छोड़ के जा रही थी, उसी टाइम पे।
वहाँ का जो गार्ड था ख्वाजा सिद्दी कोतवाल, उन्होंने गॉडेस लक्ष्मी को कहा कि जब तक मैं राजा अहमद शाह से आपके जाने की परमिशन लेके नहीं आ जाता तब तक आप इस दरवाजे से बाहर नहीं जा सकती ही। और उनको मजबूर किया उन्होंने कि वो उनके परमिशन के बगैर बाहर ना जा सके। और गॉडेस लक्ष्मी वहीं पे उनका इंतजार करने लग गई और जो गार्ड था वो अंदर गया और राजा से पूछने के बजाय उन्होंने अपना सर कलम कर लिया ताकि गॉडेस लक्ष्मी, जो गॉडेस ऑफ वेल्थ भी मानी जाती है, वो इस ahmedabad city को छोड़ के कभी भी बाहर ना जा सके। गार्ड के इस सेक्रीफाइस के लिए यहाँ पे Bhadra Fort के पास में उनकी समाधि बनाई गई है और यहाँ पे माना जाता है कि लक्ष्मी माता का वास है, इसीलिए यहाँ पे बीच में जो दरवाजा आप देख रहे हैं उस दरवाजे में छह सौ साल से एक अखंड जोत जलाई जाती है मुस्लिम फैमिली द्वारा, जो कि लक्ष्मी माता के लिए जलाई जाती है। यहाँ पे Bhadra Fort के पास में लक्ष्मी माता के लिए एक मंदिर बनाया गया था। इस तीन दरवाजे के पिलर पे एक फरमान जारी किया गया था जो कि दस अक्टूबर अठारह सौ बारह को मराठा गवर्नर चिमनाजी रघुनाथ ने करवाया था। ये फरमान देवनागरी लिपि में लिखा गया था और इस फरमान में राजा रघुनाथ ने अपने हिंदू और मुसलमान भाइयों से ये अपील किया था कि वो औरतों को भी अपनी प्रॉपर्टी में इक्वल शेयर दें और एक बेटी को अपने पिता के प्रॉपर्टी में इक्वल शेयर मिलना चाहिए। अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो जो हिंदू भाई हैं उन्हें महादेव को और जो मुसलमान भाई हैं उन्हें अपने अल्लाह या रसूल को जाके ऊपर जवाब देना पड़ेगा।
तो ये स्टोरी थी तीन दरवाजे की, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टोरी थी, जो कि आपको ज़रूर बताना था मुझे, क्योंकि इस तीन दरवाजे के पीछे किसी का सेक्रीफाइस छुपा हुआ है। लक्ष्मी भगवान यहाँ से कभी भी ना जाए ये ahmedabad city छोड़ के, इसलिए उसने अपना सेक्रीफाइस दिया।
ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये अठारह सौ छियासठ की फोटो है, जो तीन दरवाजा उस टाइम पे ऐसा दिखता था। और ये जो खाली लॉन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो खाली एरिया है, यहाँ पे उस टाइम पे जश्न मनाए जाते थे, फंक्शन मनाए जाते थे।
और आज देखिए यहाँ पे पूरा मार्केट है और ये हिस्टोरिकल प्लेस जो है, ये सब जो हिस्टोरिकल साइट है वो दिखाई भी नहीं दे रही है। यहाँ पे इतने मार्केट के बीच में ये एक तरीके से छुप गया है।
होप गाइस आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को बहुत सारा लाइक दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ जल्द ही आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, bye.